जोहार दोस्तों मैं सावितरी ओ और सभी कुमारी ओपिसियल में मैं आप सभी का स्वागत करती हुए अभी फिलाल हम लोग फिर से जा रहे हैं वहीं अपने ड्यूटी में साइड में और पता है हम लोगों को ड्यूटी तो बहुत इंपोर्टन है अभी आप लोग कंटीनियो रही है और फाइनली दोस्तों मेरे गनेश जी मम्मी मैं हमारे प्लॉट में पहुच चुके हैं और इधर यह ठीकेदार भाहिया भी आचुके है अभी सोच रहे कि अभी तुरंत यह क्या बोलते हैं कि अभी सूच देंगे और बंब को चालू कर देंगे और इटा को भीगा तो रोज की तरह फाइनली दोस्तों हम वापिस अपनी साइट पर आगे हैं यहां ही पर खाना अनास्ता खाना यहीं कर रहे हैं मम्मी मैं धरम पत्नी जी को मिट खाओ न तब यह तुस्से अच्छी लगी इनकी तब दो दिन से ठीक ही नहीं कि बुखार चड़ा उतरा फिर हम जब फिर खराब तेनहीं है कि अधरन है और अभी टाबलेटि डेके चो जा जाएंगहो कि है मम्मी तुम्मारी अरूटिश डम्री ड्रौल ड्लोटश अभी सपेखने मेरे को कि तो किसी ने कुछ देया हीення विक व्यों एक त्टीश क। वह अब दो दोनों का दिख रहर हुआ है और दोस्तो कुछ अर्जंट काम आ गया जिसके चलते ही मैं और गनीज जी जा रहें फिर से इमार्गेट और मार्केट में कुछ खरीदारी करनी है वो खरीदारी कर लेते हैं और कुछ गनेश जी को कुछ काम था वो भी कर लेते हैं मिका कहना है कि यहां पर बैठने की सुविदा नहीं है तो कुछ ले आते दोस्तों अभी आये कुर्सी लेने के लिए बैठके दिखाएं न कर बैठ ठीक है यह से स्लेक्ट कर लिजिए और दोस्तों अभी हम लोग गये थे मार्केट और मार्केट से हम लोग लेके आये दो चियर यह देख सकते हैं मेरे गनेश जी बैठिए बैठिए उद घाटन तो पहले कर चुके हैं और इधर से माम अभी बैठ जाए तो क्या घाटन कर दीजे तो आश्ग में तो आश्ग लेकर आई गए अब है अब हम उगलेकर लिए भाटन नीव घर के लिए निव जी अ बढ़ा है तो अ अटारोड तो पाइनली हम ऌनीव चयर पर सब बैठे हमारी अम्यारी अरिधा और इधर नहीं ठान परत्मीजी दोनों बढ़िया परिकेंड बहुत ही सुन्दर तरीके से जैसे कि दो मूर्तियां बैठी है और अभी हम सब मिल के चाय नास्ता पानी करेंगे कि देखते हैं कहीं से चाय बुलानी पड़ेगी और यह लोग बढ़िया बढ़िया से बहुत ही सुन्दर तरीकी से एक रोड की ऊपर बैठे है इदर हमारा काम चालू है कटिंग मटिंग सलाखेदा अच्छे से थोड़ा बहुत काम चालू है और पाइप हमाया थोड़ा सा चोटा हो गया था करके बड़े घेश का पाइप भी लाकर रखाया है और इधम बढ़ा जी बैठके फिंगर खा रही है डड़े नड़े खा रही है खानी रही हो खाई रही हो नब आपके हाथ में का क्पना हम बबु क्या सुच रहे हो कैसी तबियत लेट के क्यों हो तबि तो दोस्तों फाइनली हम लोग घर आ चुके है नहाद हो कि भी तयार हो गए लेकिन एक दुविदा आ गई हमारे पर कि हमें रेती ही नहीं मिल रही है पहले बिल्टी पहले मिला 10,000 जाए या यह करीवान 6-7 मेहना पहले और अभी कुछ दिन में क्या होगी वह पर बंध हो गया जने से से अब हरा सोता न हाई इसलिए वह बंन में बैबन करके भी वह ब्लैक में बेच रहे थी सजार फची सजार अजब के में कि उसका रिट कितना है थाध से पंदरहजार और और अभी सऊचिती सजार मतलब कि इतना डबल हो रही है तो उसी लिए कि हमें अभी कुछ दिन काम स्टॉफ करना पड़ेगा सायद एक दिन चलेगी क्योंकि सलाखा बांध रहा है तो और एक दिन चलेगी कल तक लेकिन रेती नहीं होने से हमारी काम नहीं हो सकती हम लोग बोले जितना जल्दी हो जाएगा हमारा घर क्या हम उधर भी निकलना है उ और हमारी कुछ न कुछ अर्चन आही जा रही है कैसे जो घर बनेगा समझ में नहीं आ रही है क्योंकि उतना पैसा तुम लोग दे नहीं सकते हैं बनेगा महनत करते रहेंगे बनेगा जरूर रेती का थोड़ा सा कम होने देते हैं अब इतना कम रेट में डबल का डबल ले तो यह हम लोग नहीं न दे सकते और पैसा तो अब पता ही है कैसे कैसे करके आता है तो दोस्तों भी वीडियो यहीं पर एंट करती हूं क्योंकि आपने देखा हमारे सुना कि हमारी रेती में थोड़ी प्रॉबलम हो रही है जैसे रेती आ जाएगी हम लोग अपना काम चाल यहीं पर अबंद करते हैं आहों आज का ब्लॉग पसंदा है पसंदा प्रीज हमारी वीडियो को लाइक किजी दिसे किआ हुपने अगी शेक कि वाई तो अमारे चैनल को सब्सक्राइब किजी आज की लीए इतना ही दोस्तों बाई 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 जय हिन वद्मात्रभ, जय ज जे धारकन, जे महारास्टा, इसलिए दोस्तों मेरी मूठ हो आप है तोड़ी सी, मैंने